नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार EducationGuruji में आपका स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा डी ग्रुप के एग्ज़ाम में कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे और आपको किस सब्जेक्ट पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो फ्रेंड, अगर आपने हरियाणा डी ग्रुप का फॉर्म भर रखा है और आप हरियाणा डी ग्रुप के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को ध्यान से और अंत तक देखिएगा। तो फ्रेंड, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं हरियाणा डी ग्रुप के एग्ज़ाम में कौन-कौन से सब्जेक्ट आएंगे। तो देखिए, एक तो आएगी जीके, एक current affair, Haryana GK, math, reasoning, science, English और हिंदी। ठीक है, इन टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे कितने? नब्बे। अब बात कर लेते हैं किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे। तो फ्रेंड, जीके से आएंगे बीस क्वेश्चन। कितने? बीस, जिसमें हिस्ट्री भी आ गई, पॉलिटिकल भी आ गई, इकोनॉमिक्स भी आ गई और ज्योग्राफी भी आ गई। ठीक है, इन सभी टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे? बीस। ठीक है, और करंट अफेयर से कितने क्वेश्चन आएंगे? सात। और फ्रेंड, आप पिछले एक साल के करंट अफेयर का रिवीजन कर लेना, इसके अंदर से ही आ जाएंगे सात क्वेश्चन। अब बात करते हैं हरियाणा जीके की, इससे आएंगे क्वेश्चन पच्चीस। और स्पेशल हरियाणा जीके के लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है जिसमें है छत्तीस सौ प्लस क्वेश्चन, आप उसको कर लेना, हरियाणा जीके उससे बाहर नहीं आएगी। इतना हो गया क्लियर आपको। उसके बाद बात करते हैं मैथ की। मैथ से आएंगे आठ क्वेश्चन और रीजनिंग से आएंगे बारह क्वेश्चन। साइंस, साइंस से सात से आठ क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, और इंग्लिश से पाँच और हिंदी से भी पाँच। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, जो अभी अभी लैब अटेंडेंट का एग्ज़ाम हुआ था उसमें इंग्लिश और हिंदी से कितने कितने क्वेश्चन आए हुए थे? सात सात। अगर हरियाणा डी ग्रुप के एग्ज़ाम में भी सात सात क्वेश्चन आते हैं तो क्या होगा? जो जीके है ना, इससे चार क्वेश्चन कट जाएंगे, इससे कितने क्वेश्चन आएंगे? सोलह। ठीक है, तो जीके से सोलह क्वेश्चन आएंगे और इंग्लिश और हिंदी से पाँच पाँच की जगह कितने हो जाएंगे? सात सात क्वेश्चन। तो आगे समझ में आपको। अब आपके मन में एक डाउट होगा कि कृषि और पशुपालन से क्वेश्चन आएंगे या नहीं आएंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ। जो एचएसएससी का नोटिस था उसमें कहीं भी नहीं दे रखा कृषि और पशुपालन से क्वेश्चन आएंगे। अगर हम मान के चलते हैं कृषि और पशुपालन से क्वेश्चन आएंगे तो किस टाइप के आएंगे? बिल्कुल सिंपल आएंगे। आपसे पूछ लेंगे गेहूं उत्पादन में हरियाणा का कौन सा स्थान है, या फिर हरियाणा की प्रमुख भैंस की नस्ल कौन सी है, या फिर काला सोना किस भैंस को कहते हैं, एपीकल्चर किसे कहते हैं, सेरीकल्चर, पिसीकल्चर, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, बिल्कुल इजी। ठीक है, और वो कृषि और पशुपालन किसके अंदर आ जाएगा? जीके के अंदर।
ठीक है, यानी इन सोलह के अंदर ही आ जाएंगे ये क्वेश्चन। ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ कमेंट करना, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और फ्रेंड एक बात और देखो, आपको किस चीज़ पे फोकस करने की ज़रूरत है? जीके और हरियाणा जीके, यानी नेशनल जीके होगी और हरियाणा जीके। इससे कितने क्वेश्चन आएंगे? पैंतालीस। पैंतालीस क्वेश्चन इन सिर्फ दो टॉपिक से आएंगे। और selection के लिए आपका कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग होना ज़रूरी है? देखो, जीके और हरियाणा जीके, रीजनिंग, हिंदी, इसमें लगभग ना सभी का लेवल सेम होता है, थोड़ा बहुत फ़र्क लगा लो, ठीक है। कंपटीशन होगा मैथ में, साइंस में, करंट अफेयर में और इंग्लिश। अगर आपके इनमें नंबर ज़्यादा आ गए ना तो आपका selection आराम से हो जाएगा। तो इंग्लिश, साइंस, करंट अफेयर और मैथ, ये टॉपिक डिसाइड करेंगे। अगर आपने इंग्लिश, साइंस, मैथ और करंट अफेयर में स्कोर अच्छा कर लिया तो आपके selection के चांस बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाएंगे, क्योंकि रीजनिंग, हरियाणा जीके और नेशनल जीके, इसमें तो सभी का लेवल लगभग सेम होता है, क्योंकि हर एक स्टूडेंट ऐसा है जिसने दो से तीन किताबें आराम से पढ़ रखी होंगी। तो फ्रेंड, एग्ज़ाम का टाइम बहुत ही कम रह गया है, नवंबर या दिसंबर में आराम से एग्ज़ाम शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए आप तैयारी में जुट जाओ, डेली जितने ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस सेट का रिवीजन करो। अगर आपको नहीं पता कि हमें क्या पढ़ना है तो उसके लिए भी मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, आप उसे देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसे देख लेना। तो फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे EducationGuruji channel को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि इसी तरह की जानकारी आपको डेली और सबसे पहले मिलती रहे।
और अगर आप एचएसएससी के किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने एचएसएससी के किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए 200 से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर रखी है। चाहे वो आपका हरियाणा डी ग्रुप का एग्ज़ाम हो या हरियाणा पुलिस का हो या लैब अटेंडेंट का हो, यानी कोई भी एग्ज़ाम हो जो एचएसएससी से रिलेटेड है, उसके लिए हमने 200 से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर रखी हैं। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक करके वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं।
इसी तरह की और भी वीडियो पाने के लिए आप हमारे EducationGuruji channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ओके फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।